और अब आज की बड़ी खबर में बात कैराना क्रांती की। क्यों ऐसा कह रहे हम। 2019 के चुनाव से पहले UP का ये आखरी सबसे बड़ा चुनाव हो गया और BJP को कांटे चुप हो गया। कैराना की वही जगा है जहां हिंदू के पलायन का मुद्दा जोर शोर से राजनीतिक तोर पर उठाय गया था। कैराना वही जगे है जहां गन्ना खेती होती है, गन्ना खेती के लिए जाना जाता है लेकिन कैराना उप्चुनाव में विपक्ष ने हाथ से हाथ क्या मिलाया, बीजेपी की जमीन ही खिसक गई विपक्ष केराना में जीत के जश्ण में है लेकिन बीजेपी में हड कम्प मचा हुआ है केराना की हार को CM योगी की हार के दोर पर देखा जा रहा है दो विधाएको ने ही योगी सरकार पर सवाल उठाये हैं विधायकों के नज़रिये से कैराना की हार का विशलेशन डिखाने से पहले आप देखिये कैराना में BJP क्यूं हार गई तो केराना में हार के बाद दो दो विधायकों ने साधा है योगी पर निशाना बीजेपी विधायक शाम प्रकाश ने कविता लिखी है तो सुरेंदर सिंग ने भी आरोप लगाये कि भ्रष्टाचार के कारण बीजेपी हार गई और अब आपको हार के कारण बताते हैं आखिर क्यों केराना में बीजेपी की हार हुई जिन्ना विवाद का मुद्दा बीजेपी के काम नहीं आया केराना में उपचुनाव हुआ बीजेपी हार गई हार के कारण आपको बता रहे हैं अलिगर मुसलिम उनिवरसिटी में जिन् दलित बीजेपी से नाखुश है और ये नतीजों में देखने को मिला गन्ना किसानों की नाराजगी बीजेपी को कहराना में भारी पड़ी ये एक और बड़ा कारण रहा बीजेपी की हार का गन्ना किसान बीजेपी से नाराज है जिस वज़े से बीजेपी कहराना हार गई ग पार्टी के भीतर से ही आवाजे उट रहे हैं उपचुनाओं में बीजेपी की हार के बाद पीए मोदी के समर्थक उनके करीबी जफर सरेशवाला ने तेजस्वी और कैराना की नवनिर्वाचिक सांसर तबस्सुम को बधाई दी है और विपक्ष की एक जुटता की तारीफ की है जफर सरेशवाला इतना तक कह गए कि सांप्रदाइक धुरूविकरन और बाटने की राजनीती अब काम नहीं करेगी तो कहराना में हार के बाद सवाल उठ रहे हैं कहराना हार पर मोधी समर्थक जफर सरेशवाला ने विपक्ष की एक जुटता की तारीफ की है उन्होंने ये भी कहा है कि धुरूविकरन और बाटने की राजनीती काम नहीं करेगी जफर सरेशवाला पिये मोधी के समर्थक रहे हैं और अब विपक्ष की तारीफ कर रहे हैं कहराना जैसे सांप्रदाइक तनाव वालेक शेत्र से तबस्वम हसन का बड़े अंतर से जीतना सांप्रदाइक धुवीकरन के सध्धान को नकारता है ये समझना चाहिए कि विभाजनकारी राजनीती काम नहीं करेगी ये ट्वीट किया है मोधी समर्थक जफर सरेशवाला ने उप्चुनाव के नतीजे 2019 के लिए बड़ा सबक हैं पुराना सिध्धान्थ हैं एक जूठ हुए तो खड़े रहेंगे और अलग हुए तो गिर जाएंगे तो विपक्षी एक्ता की तारीफ भी वो कर रहे हैं महराश्र में बटा हुआ विपक्ष हारा और यूपी में एकठा विपक्ष जीता सामप्रदाइक धुवी करण और बाटनी की राजनीती अब काम नहीं करेगी तो मोदी के दोस्त हैं उनके समर्थक हैं लेकिन विपक्षी एक्ता की तारीफ कर रहे हैं उप्चुनाव ने एक और सबक दिया है कि किसी राजनीतिक पार्टी या नेता की श्रधांजली नहीं लिखी जानी चाहिए लालू प्रसाद यादव और RGD इसके उधारण हैं बधाई हो तेजस्वी आदव तो तेजस्वी आदव को भी बधाई दी है विपक्षी एक्ता की तारीफ की है और ये भी कहा है कि बाटने की राजनीती अब काम नहीं करेगी मोदी के दोस्त, मोदी के समर्थक, जफर सरेशवाला, सवाल है कि क्या मोदी के दोस्त का मन बदल गया है आखिर क्यूं कर रहे हैं विपक्षी एक्ता की तारीफ तो आज की बड़ी खबर में आपने देखा केराना क्रांती में किस तरह पार्टी में हाहाकार मचा हुआ है आज की बड़ी खबर में हम बात कर रहे हैं केराना क्रांती की कैसे उपचुनाव मेहार के बाद बीजेपी अपने ही घर में घिर गई है यूपी उपचुनाव में हार के बाद BJP विधायक शाम प्रकाश ने BJP के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है गोपा में उसे विधायक है शाम प्रकाश और उन्होंने कविता लिख कर कहा है कि मोदी के नाम पर वोट तो मिले लेकिन जनिता का काम नहीं किया विधायक ने कहा कि पहले गोरकपूर और फूलपूर और अब नूरपूर में BJP का हार हम देख रहे हैं इसका उन्हें दुख है कल ही कहराना लोगसभा उपचुनाव और नूरपूर विधानसभा उपचुनाव के नतीजे आये BJP हार गई थी और उसके बाद BJP विधायक शाम प्रकाश ने फेस्बूक पर अपना गुस्ता निकाला है एक कविता के जरिये BJP विधायक शाम प्रकाश ने जिस कविता के जरिये अपनी ही पार्टी अपनी ही सरकार पर हमला बोला है वो आप देखिए शाम प्रकाश ने Facebook पेज पर ये कविता लिखी है और गुस्सा निकाला है नूरपूर और कहराना में हार का सीधा सवाल उठाए हैं योगी सरकार पर अपनी ही पार्टी अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा उन्होंने खोल दिया है उन्होंने कहा कि मोदी के नाम पर वोट तो मिल गए लेकिन जनता का काम आपने नहीं किया क्या कहा है उन्होंने देखे मोदी नाम से पागे राज, करना सके जंता मन काज, संग संगठन हाथ लगाम, मुख्य मंत्री भी असहाय जंता और विधायक त्रस्त, अधिकारी अध्यक्ष भी भश्ट उतर गई पठरी से रेल, फेल हुआ, अधिकारी राज, समजदार को है ये इशारा, आगे है अधिकार तुम्हारा तो ये वो पंक्तियां, ये वो कविता जो फेस्बुक पर बीजेपी के विधायक शाम प्रकाश ने लिखी है कैराना और नूरपूर में मिली हार का गुस्ता निकाला है वहीं यूपी के बल्या में बीजेपी विधायक सुरेंडर सिंग ने यूपी में बीजेपी की हार पर सवाल उठाए है सुरेंटर सिंग ने कहा है किस हार के पीछे शुद्ध रूप से करमचारियोー और अधिकारियों में फहले भरष्टा-चार का हाथ है खार की पीछे सुद्रुप से करमचारियों और अधिकारियों में ब्याप्त भरस्टाचार और समाज को परिसान होना परिसान करने की जुनियत है इसी के चलते हम लगा रहे हैं और हमारे नेता बर्ग को अब संदेश एक बढ़िया चला गया कि तवसील और बलाग और जब तक ठाने ठीक नहीं होंगे समाज में अच्छा संदेश जाने वाला नहीं हो जितना सुधार जो बहुंपर होना चाहिए अभी सुधार उतना नहीं हो तो बल्या से बीजेपी विधायक है सुरेंदर सिंग जिनोंने साफ कहा कि भष्टाचारी हैं जादतर अधिकारी और इस भष्टाचार के चलते ही बीजेपी की हार हुई बीजेपी के विधायक एक-एक करके आपने देखा कैसे बीजेपी की हार पर सवाल उठा रहे हैं योगी सरकार पर और अपनी पार्टी पर ही पार्टी के खिलाफ वो मोर्चा खोल रहा है तो कोई ये कह रहा है कि भ्रष्टा चार के चलते ये हार हुई यानि केराना में हार के बाद बीजेपी में मचा हुआ है हाहा कार और इसको हम कह रहे हैं केराना करांती ये है एबीपी नियूज आपको रखे आगे